नमस्कार दोस्तों सुवागरे अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है फेस्बुक मेसेंजर के ये जो एरर आप देख रहा है इसको कैसे करके सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है वी कुट नोट फाइंड एनी फेस्बुक अकाउंट लिंक टू इमेल एड्रेस देर साइन इन ओन डिस दिवाइस ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों क्या प्रॉब्लेम हो रहा है कैसे आपका जो प्रॉब्लेम हो सॉल्ट होगा और किस इसके रिलेटेड प्रॉब्लेम हो रहा है वो मैं आपको इस वीडियो बताने वाला हूँ और दोस्तो कैसे solution आप कर सकते हैं वह मैं आपको इस वीडियो बताऊंगा ठीक है यह problem दोस्तो messenger के अंदर पर basic लिया में देखने को मिलते हैं जब हम अपने messenger को login करते हैं ठीक है facebook account को जब messenger पर login करते हैं तब हमें यह आर रहाते हैं तो अगर आपके साथ भी ऐसा error आ रहा है आपको भी ऐसा कोई problem आ रहा है तो वीडियो को देखें और solution को follow करें वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है दोस्तों चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं जैक्ते हैं आपर हमें solution केसे करना है ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों जब भी हम messenger login करने के कोशिश करते हैं तो हमारा जो यहाँ पर username हो गया और उसके बाद हमारा जो password हो गया ठीक है वो यहाँ पर सही होना चाहिए कि आपका जो email address है वो यहाँ पर problem कर रहे है यानि कि उस email address पर जो facebook account है वो नहीं मिल पा रहे है ठीक है यहाँ पर लिखा हुए we could not find any facebook account link to email address that are signed in ठीक है तो इस email पर जब facebook account linked नहीं है या तो फिर आपने account बनाया नहीं है तो उसके वज़त से भी problem आते कई बार तो आपको यहाँ पर क्या करना है आपको find account पर जाना है ठीक है facebook के find account पर जाईए और account को एक बर find करने की कोशिश कीजिए कि इस नंबर पर एकाउंट है या नहीं है तो अपना जो facebook का login पेछे आपको उसमें जाना है ठीक है find account उसके बाद आपका जो नंबर होगा उसको आपको यहाँ पर लिख देना है तो यहाँ पर नंबर वगरा देने के बाद आपको find your account पर क्लिक करना है उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर अगर आपके जो account है उसमें नंबर उसमें facebook एकाउंट है ठीक है इस नंबर पर अगर मान लीज़े facebook account है तो आपको सारे के सारे यहाँ पर show करेगा ठीक है सारे account यहाँ पे show करेगा तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि आपके पास कौन सा account है इस number पे और उसके बाद दोस्तों उसके हिसाब से password आपको लगाना होगा ठीक है and then आपका जो account है वो login हो जाएगा और problem solve हो जाएगा तो यही solution आप यहाँ पे follow up कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों जब एक number के अंदर पे अगर दो ठीन account open करते हैं तो भी ऐसा problem हो जाते हैं ठीक है search नहीं कर पाते हैं तो उसके वज़े से क्या होते है number देने के बाद पासवर्ड आपका सही होना चाहिए अदर इस दोस्तों यहाँ पर क्या होगा कि आपका जो पासवर्ड है वो जंबलाब हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है आपको simply अपना जो account है उसको अच्छे से लोगिन करना होगा with password ठीक है यूजरनेम आपका सही होना चाहिए और आपका password अगर correct नहीं है तो उसको आप reset बगएरा कर लिजे उसके बात में आप लोगिन करेंगे तो solve हो जाएगा आपका problem दोस्तों अगर आपका messenger यहाँ पर update नहीं किया हुआ है तो play store पे जाए messenger को search कर लीजिए और update कर दीजी ठीक है उसके बाद में दोस्तों आप login कीजिए solve हो जाएगा आपका problem क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होते है password सही नहीं होने के वज़े से ऐसा problem हो जाते और account आपको find out करना होगा username आपको सही से चेक करना होगा ठीक है उसके बाद दोस्तों जब आप sign in करोगे तो definitely आपका account भी login होगा और आपका problem भी solved होगा ठीक है तो इसके related दोस्तों आप यही solution यहाँ पर follow up कर सकते हैं दोस्तों इमीद करते हैं आपको वीडियो बसने होगा thanks for watching